वृंदावन उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में स्थित एक शहर है। वृंदावन भगवान कृष्ण की लीला से जुड़ा हुआ है। वृंदावन में वह जगह है जहां श्री कृष्ण ने महारास किया था, जहां के कण कण में राधा कृष्ण के प्रेम की आध्यात्मिक धारा बहती है। वृंदावन में कई ऐसी जगह है जहां श्री कृष्ण के होने का एहसास हुआ है। ऐसी ही एक जगह है nidhivan. nidhivan जो वृंदावन में जंगली जंगल से घिरी एक मंदिर परिसर है और दुनिया भर के लोगों को आकर्षित करती है। ऐसा माना जाता है कि यहाँ श्री कृष्ण अपनी गोपियों के साथ भोजन करते हैं। इसके अलावा भगवान कृष्ण देवी राधा और अन्य गोपी के साथ रासलीला का प्रदर्शन करते हैं। यही कारण है कि निधिवन शाम की आरती के बाद बंद हो जाता है। कहा जाता है कि निधिवन की सारी लताएं गोपियां हैं जो एक दूसरे की बाहों में बाहें डाले खड़ी हैं। जब आधी रात में निधिवन में राधा रानी जी बिहारी जी के साथ रास लीला करती हैं तो वहां की लता पताएं गोपियां बन जाती हैं और फिर रास लीला आरंभ होती है। इस रास लीला को कोई भी नहीं देख सकता। दिन भर में हजारों बंदर, पक्षी, जीव जंतु निधिवन में रहते हैं, पर जैसे ही शाम होती है सब जीव जंतु वहां से अपने आप चले जाते हैं। एक परिंदा भी वहां नहीं रुकता। राधा कृष्ण की रास लीला को कोई नहीं देख सकता। दुर्भाग्य से जिन लोगों ने इस तरह की कोशिश की है उनकी दृष्टि, बोलना या इससे भी ज्यादा खराब मानसिकताएं हो गई हैं। निधिवन की परिसर में पाए जाने वाले पौधे भी जोड़ी में हैं। ये पेड़ रात में गोपी में परिवर्तित हो जाते हैं और रासलीला में भाग लेते हैं। मान्यता है कि जब रास करते करते राधा रानी जी बहुत थक जाती हैं तो बिहारी जी और राधा रानी जी रात्रि में निधिवन में शयन करते हैं। आज भी निधिवन में शयन कक्ष है, जहां आज भी पुजारी जी जल का पात्र, पान, फूल और प्रसाद रखते हैं और जब सुबह पट खुलते हैं तो पान चबाया हुआ और फूल बिखरे हुए मिलते हैं। वास्तव में निधिवन एक रहस्यमय जगह है जो दुनिया भर के सभी भक्तों का ध्यान आकर्षित करती है।